भाई जिंदगी में आपने सबसे बड़ा पाप क्या किया है गलता है। बारवी तक में इतना तो जान गया था कि कम्प्यूटर और आईटी में गया तो नौकरी नहीं मिलेगी, मेकैनिकल और सिविल में गया तो छोकरी नहीं मिलेगी। बेंचों जाे तो जाए कहा। फिर हमारे चाचा मामा या मौसी का आइंच्टाइन बेटा पता नहीं कहा से प्रकट हो जाता है। खुद के चारपाद सब्जेक्ट बैक होते हैं। और हमें साला देगा कि बाई मेकेनिकल में जा बहुत सकोप है। सकोप ये सकोप शब्ट सुनकर बात ही खतम हो जाती है। हमारे घर वालों को सकोप सुनकर तो ऐसा लगता है जैसा आपना बेटा अंबानी बनेगा। चोकरी गई भाड में तुझे तो मेकेनिकल इंजिनेरिंग ही लेना है। भुजडी का खुद तो डूपता है हमें भी साथ में ले जाता है। माक असम उस मुच्छड गांडू को मैं जिन्दगी में कभी माफ नहीं करूँगा। तुझे पाता है हम मेकेनिकल और सिविल वालों को लड़की के नाम पर एक बूडी प्रोफेसर मिलती है सिर्फ। हमारे जिन्दगी में सिर्फ लॉंडे लिके होते हैं लॉंडे रात को सपने भी हमें लॉंडे वाले पढ़ने लगे अब जो लोग आईटी और कम्प्यूटर में जाते हैं उनमें से 90% लोगों को घंटा पता नहीं होता कि बिल गेट्स और माइक्रोसफ्ट क्या है कल मैंने कम्प्यूटर के लॉंडे से पुछा ओं भाई रेश्मा कोने रेश्मा हाँ वह दूसरी भाली बेंच पर बेठती हैं ना काले बाल काली आके पर और दीपा दीपा हाँ वो गन्या की आइटम है ना काली आखे काले बाल काली अच्छा अच्छा बिल गेट्स सर अभी बाहर गए आएंगे थोड़ी देर में तेरी भेन का माइक्रोसोफ्ट मारा काली आखे काले बाल जा जाके अपना मुझ काला कर ले दुनिया में सबसे बहतरीन एग्जाम कोई देता है तो वो हमारे इंजिनियर एग्जाम का टाइम टेबल तीन महें पहले ही आ जाता है फिर भी हमारा इंजिनियर रात के बारा बजे फोन करके पूछेगा भाई पेपर कौन साइकल बारवी तक हमारे पैरेंट्स पूछते थे कितने परसेंटेज आए 80 या 90 और अब पूछते है कितने बैक लगे 2 या 4 बेंचोत मैंने कॉलेज की इतनी फी नहीं भरी होगी जितनी एक्जाम फॉर्म की भरी है एडमिशन के टाइम हर कॉलेज हमें बताएगा के हमारे पास बड़ी-बड़ी मल्टिनेशनल कमपनीज आती है गूगल, फारारी, मर्सडीज फिर लास्ट येर को हमको पता चलता है कि उन्होंने हमारा गंदा वाला चूटिया काटा है मर्सडीज दिखा कर रिक्षा फिटिंग का जॉब मिलता है वो भी पूरे 300 बच्चों में से सिर्फ 3 बच्चों को बाकी बच्चे 297 बच्चों का फ्यूचर पोपट लाल के लंड जैसा लटकता रहता है इंजीनिरिंग के हर क्लास में तुझे एक चीज़ जरूर देखने को मिलेगी जिसमें क्लास के सारे बज़े क्लास बंग करके छुट्टि लेकर घर जाते सिवाए एक मच्चर की गांड की ये भोजडी का वो मच्चर होता है जो इंसानों का नहीं मच्चरों का खुन पियेगा एसा मच्चर अपने आपको टॉपर बताता है इनको और्गेजम केसे होता है पूछो तो इट इस डिफाइंड एच से स्टार्ट करेंगे सुहाग रात के दिन भी पूरी प्रोसीजर रटा मारके जाएंगे ये लोग पेंचो दिये न्यूटन और आइंस्टाइन कहां मिलेंगे बात अमेरिको दुनिया के करोडो बच्चों की खोलकर मारी इन महाचुतियों ने ये दो लोग इंजिनियर्स के शाकाल और मोगैंबो है इनसे बड़ा कोई दुश्मन नहीं इंजिनियर्स का पहला ये न्यूटन अबे भोसर पपू पेर से सेब सर पर गिरा तो खा लेता या गान में डाल देता वो उपर से नीचे क्यों गिरा ये जानना जरूरी था क्या है गान में उंगली करने के आदत जाती नहीं इनकी सेब नहीं नारियल गिरना चाहिए ता नारियल बेंचो तो वही मर जाता जान चुटती फिर आया ये आइनस्टाइन यहां बच्चों को ठीक से ABCD बोलनी नहीं आती ये बंदर उसके इक्वेशन बनाता है E is equal to MC square बराबर इंजिनियर is equal to Mark E2 वो भी दो बार पता नहीं इस assignment का invention किस गदे की गाण ने किया सालों से यही होता आ रहा है assignment पर assignment, assignment पर assignment, assignment पर assignment, assignment पर assignment मिलती रही है लेकिन ये समझ मेंने आ रहा बेंचो दिया assignment लिख क्यों रहे है हम student submission के लिए अपनी निन्द बेच कर college आते और ले जाते तो सिर्फ assignment लड़कियों ने अपने ball, sorry ball, अपना make-up, यहां तक कि अपना boyfriend भी बेच डाला और उन्हें भी मिला तो सिर्फ assignment महीनों सालों प्रोफेसर के केविन के चकर काटका student खुद बन जाते एक assignment और उन्हें भी मिलती है तो सिर्फ एक assignment कंट्रोल भाई, कंट्रोल, सनी दियोल आ रहा है भाई बाबा, हाँ वच्छ मेरी इंजिनेरिंग पूरी हुई है, आगे क्या करूँ? यह, इसके लिए भी एक चटा ही डाल रहे, अपनी बिराद रिकाए यह, इसके लिए लिए भी मिलती है